अभी राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी की जो बैठक राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी की आफिस में हुई और जो एक हमने वहाँ पर प्रस्ताव पारित किया और आदर्निय पवार साथ को हम सबने पूरे सर्वसमती से ये फैसला किया और जुननती की कि आपने राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी के पद पर बने रहना चाहिए देश के अनय बड़े नेताओं की भी और देश के अनीक मान्यवरों की इच्चा है कि शरत पवार साथ ने ये पद पर बने रहना चाहिए अभी जो प्रस्ताव हमने वहाँ पर पारित किया उसको हम सभी लोग जो वहाँ पर मीटिंग में थे यहाँ पर आकर उनके पास हमने वह प्रस्ताव साधर किया और उनको कहा कि यह हम सब लोगों ने जो मीटिंग में पास किया प्रस्ताव यह आपको हम सादर कर रहे हैं हमारी इच्छा है कि आप इस प्रस्ताव का आदर करिए लोगों की भावनाओं का वरकर की पार्टी के लोगों के निताओं का आदर करिए और उन्होंने कहा है कि मुझे थोड़ा वक्त मैं इस पे सोचता हूँ और उसके बाद में म हमने उनको अभी मिलेए अभी उनको कुछ मैं तो समझता हूँ कि कम से कम कुछ गंटों का वक्त तो दुरना चाहिए अभी के अभी उनसे हम कहें कि अभी के अभी आप हमको पता दीजिये हमने उनको विनंति की है उन्होंने सा chrom णूरमाव का आपको को सुना है लेकिन अब आखिर वो नेता है हम उनको ये तो नहीं कह सकते कि अभी के अभी हमें जवाब दीजिए उन्होंने कहा है कि मुझे थोड़ा वक्त सोटने का दीजिए तो हम जैसे भी हमारे पास कोई और सूचना आएगी हम आपके सामने उस बात को रखने के लिए फिर से आएंगे अनि एक मझे गोशना केलियो ती त्यांचा बासना मदे आमी सर्वा बसलियान अंतर या प्रस्ता हो ज हमानी अन्य कारेकरतां ची अने एक मानयवर राष्ट्य पत्रिवर काम करना रहे बाकी जै प्रक्षा चलिया नेतां ची ये जह भावना हे कि आमी त्या प्रस्ताव मेदे आमी सर्वाणू मते पवार साहिबाना या पक्षा प्रधा वर रहव यी विनंती केली होती आनी प्रस्ताव जै मी पारित केला त्यांचा कड़े आमी सर्व जे मीटिंग मदे हजर होतो आमी ये उन त्यानना साधर के लेला है आनी त्याननी आमची सर्वब आपती गोश्ट का आइकुन गितली आनी हे पन सांगितला के थोड़ा वेल मला दया मी विचार करतो आनी निश्चित त्यांचा करून आमाला जेका निरोप मिलेल थोड़ा एवडे मोठे नेते आये त्या बाप्ती ची पूर्ची सुचना आमी देव। समीती चा नेता नी आता सिल्वर ओकवर जाओ श्रदपवार आँची फेटिकतली या भेतिन अंतर आता प्रफूल पटेलेंची प्रतिक्रया समुराली लिया हे प्रस्ता पावर विचार करो निर्णे घळार अश्र परतिकतली श्रदपवार यान नी दिलीए प्रफुल पटेल यानी दिलिये